नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव आपके अपने YouTube channel GK mahakumbh में स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये सीरीज़ एजुकेशन की सीरीज़ है और इसमें शिक्षाशास्त्र से संबंधी सभी टॉपिकों को कवर कराया जाएगा। एक एक करके प्रतिदिन एक वीडियो में डाल रहा हूँ। शाम को सात बजे डेली लाइव सीरीज़ जो है इसकी मैं चला रहा हूँ। और एक टॉपिक में जितने भी क्वेश्चन होते हैं उन सभी क्वेश्चनों को, जितने भी क्वेश्चन बन पाते हैं उन सभी क्वेश्चनों को मैं इसमें आपको देने का एक छोटा सा प्रयास चालू किया हूँ। I hope कि आपके लिए ये उपयोगी होगा। और मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ इस चैनल पे आपको जो है employment news, GK, GS, history, geography सब कुछ देखने को मिलेगा धीरे धीरे करके। और लाइब्रेरी साइंस के भी हमारे प्रोविजनल ईयर क्वेश्चन पेपर और टेस्ट सीरीज वगैरह, वन लाइनर सब कुछ देखने को धीरे धीरे करके मिलेगा। और देख ही रहे हैं, धीरे धीरे करके डाल रहा हूँ। डेली जो है तीन चार से पाँच वीडियो मैं डेली अपलोड कर दिया करता हूँ। डेली जो है पाँच वीडियो समथिंग चार वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करने का एक छोटा सा प्रयास रहता है। तो जल्दी से जल्दी सभी जुड़ जाएं आज की इस सीरीज़ में। और बहुत ही कम छात्र जो है इस सीरीज़ में जो है उपस्थित हो पाते हैं। उसके बावजूद मैं कहता हूं कि लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके कितने कमेंट्स बॉक्स में कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो उसके बावजूद भी कोई नहीं बताता है कि जो है कितने क्वेश्चन जो है आपके सही हो रहे हैं। समझ में नहीं आता है कि क्या कारण है, भगवान जाने, जो भी कारण हो, बताने में शर्म आती है या क्या है, है? और कुछ तो छात्र ऐसे हैं जिनको कि शर्म आती है ऑनलाइन टेस्ट देने में भी, भगवान जाने आगे क्या होगा। तो चलिए, मेरा जो काम है मैं वो काम अपना करूँगा, आपका जो काम है वह आप करिए। तो जो लोग भी जुड़ पाए हैं उन सभी का स्वागत। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इन क्वेश्चनों को। एक चीज़ और, जितने भी आपके एजुकेशन से रिलेटिव, चाहे फ्रेंड हों आपके या दोस्त हों, जो भी हों, उनको इसे अधिक से अधिक संख्या में शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोग इस चैनल से जुड़ें। आपके पास जो भी WhatsApp group, Telegram group, Facebook group है उस पर शेयर करिए ताकि एजुकेशन, हिस्ट्री वगैरह जो भी उन लोग पढ़ना चाहते हैं उसको जो है पढ़ें। मुझे उम्मीद है कि आप लोग जो है इसे ज़रूर शेयर करेंगे। तो चलिए देखते हैं आज के इन क्वेश्चनों को। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं आज आपको कि आज का टॉपिक हमारा जो है गोखले विधेयक से संबंधी है। गोखले विधेयक से संबंधी है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा।
तो चलिए शुरू करते हैं आज के इन क्वेश्चनों को। तो आज का पहला आपका क्वेश्चन आपके सामने है। तो पहला क्वेश्चन है कि शिमला शिक्षा सम्मेलन का कब आयोजित किया गया? तो ऑप्शन आपके हैं सितंबर 1901, अक्टूबर 1907, दिसंबर 1903 या नवंबर 1902। ऑप्शन देने की कोशिश कीजिए, ए बी सी डी करके आप दीजिए, मैं समझ जाऊंगा। तो राइट आंसर है सितंबर 1901। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है सर थॉमस रैले की अध्यक्षता में भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति कब की गई? सर थॉमस रैले की अध्यक्षता में भारतीय विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की नियुक्ति कब की गई? दोस्तों मैं बताऊं आपको, आप जो है जो वीडियो पहले नहीं देख पाए हैं उसको जो है चैनल के प्लेलिस्ट में बाल विकास, बाल विकास के नाम से प्लेलिस्ट है, उस पे जाके पूरे वीडियो को, एजुकेशन के पूरे वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। तो सर थॉमस रैले की अध्यक्षता में जो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की नियुक्ति की गई थी, इसमें से आपको ऑप्शन बताना है। मैं तो 1908, 1902, 1903 या 1905। राइट आंसर की मैं बात करूं तो राइट आंसर है 1902। ऑप्शन बी सही है। जिसने भी ऑप्शन बी दिया है उन सभी का सही है, जिसने भी सी लिखा है उन सभी का गलत है। अगला प्रश्न है सत्य कथन को चुनिए। इसमें जो है सत्य कथन को चुनना है। तो पहला है राष्ट्रीय शिक्षा की मांग वस्तुतः अंग्रेजों के द्वारा प्रचलित की गई पाश्चात्य शिक्षा के विरोध की परिणित थी, परिणित थी। बी है राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन ने राष्ट्रीय शिक्षा की मांग को गति प्रदान की। सी है भारतीय शिक्षा व्यवस्था का पाश्चात्यकरण करने के विरुद्ध अनेक प्रेम देश प्रेमियों, राजनेताओं तथा सामाजिक संस्थाओं ने जोरदार ढंग से आवाज़ उठाई, या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है अस, अस, असत्य कथन इसमें चुनना है, इसमें क्या असत्य है। तो ऑप्शन आपके हैं महात्मा गांधी तथा एनी बेसेंट पाश्चात्य शिक्षा के कट्टर विरोधी थे। बी है भारत के राजनेताओं तथा शिक्षाविदों ने भारतीय संस्कृति पर आधारित शिक्षा की मांग की, जिससे राष्ट्रीय जीवन तथा चरित्र को सबल बनाया जा सके।
सी है परंपरा परंपरावादी प्रबुद्ध वर्ग ने राष्ट्रीय आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग न लेते हुए राष्ट्रीय शिक्षा को हतोत्साहित किया। डी है राष्ट्रीय शिक्षा की मांग वस्तुतः अंग्रेजों के द्वारा प्रचलित पाश्चात्य शिक्षा के विरोध की परिणति थी। तो इसके राइट आंसर की मैं बात करूं तो इसमें जो है असत्य कथन जो है यही है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, यंग इंडिया नामक पत्रिका के संपादक कौन थे? यंग इंडिया नामक संपदा पत्रिका के संपादक कौन थे? तो ऑप्शन आपके हैं Vinoba Bhave, Gokhale, Mahatma Gandhi, Annie Besant. Annie Besant. Young India पत्रिका नामक पत्रिका जो है उसके संपादक कौन है? तो राइट आंसर है महात्मा गांधी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा प्रसार समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? राष्ट्रीय शिक्षा प्रसार समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? ऑप्शन आपके हैं राघव शरण उपाध्याय, सियाजी राव गायकवाड़, गुरुदास बनर्जी या गोपाल कृष्ण गोखले। बताइए। तो राइट आंसर की बात करूं तो गुरुदास बनर्जी। अगला प्रश्न है, ब्रह्मचर्य आश्रम की स्थापना किसने की? ब्रह्मचर्य आश्रम की स्थापना किसने की? ऑप्शन आपके हैं गोखले, रविंद्रनाथ टैगोर, राधा कुमुद मुखर्जी या तिलक ने। किसने की? तो राइट आंसर की बात करूं तो राइट आंसर है ब्रह्मचर्य आश्रम की स्थापना जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने की, ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न है, कांग्रेस ने निःशुल्क तथा प्राथमिक शिक्षा का प्रस्ताव कब पास किया? कांग्रेस ने निःशुल्क तथा प्राथमिक शिक्षा का प्रस्ताव कब पास किया? ऑप्शन 1920, 1910, 1914 या 1918। इसका राइट आंसर जिसने भी 1910 दिया है या बी दिया है उन सभी का सही है। अगला प्रश्न है, बड़ौदा के सियाज बड़ौदा के महाराज सियाजी राव गायकवाड़ ने किस वर्ष अपने राज्य में प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क तथा अनिवार्य बना दिया? बताइए। अनिवार्य तथा निःशुल्क बना दिया।
ऑप्शन आपके हैं 1906, 1915, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ सात या उन्नीस सौ दस, उन्नीस सौ आठ, माफ़ कीजिएगा। दोस्तों, सियाजी राय गायकवाड़ थर्ड ही वह व्यक्ति थे जिन्होंने 1910 में भारत में पुस्तकालय विज्ञान यानी कि लाइब्रेरी साइंस को बढ़ावा देने के लिए अमेरिका यूएसए के व्यक्ति डब्ल्यू ए बॉर्डन को जो है भारत में बुलाया था। इस चीज़ का ध्यान रखिए। और ये सियाजी राय गायकवाड़ थर्ड इनका पूरा नाम था। ये तृतीय महाराज थे बड़ौदा के, ये भी ध्यान रखिएगा। डब्ल्यू ए बॉर्डन को बुलाया और 1911 से जो है पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा जो है आरंभ हुई थी। तो राइट आंसर इसका जो प्रश्न हमने पूछा उसका राइट आंसर है 1906। अगला प्रश्न है गो, गोपाल कृष्ण गोखले किन वर्षों के बीच सरकार द्वारा प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बनाए जाने के लिए अर्थक प्रयास किए? ऑप्शन आपके हैं 1910 से 1913, 1914 से लेकर 1919 या 1912 से लेकर 1916 या डी 1910 से लेकर 1920। तो इसका राइट आंसर है 1910 से लेकर 1913। अगला प्रश्न है, सत्य कथन को इसमें चुनना है कि क्या सही है। तो ए है, गोपाल कृष्ण गोखले ने भारत सरकार को अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा की दिशा में क्रियाशील बनाने का प्रयास किया। बी है, गोखले तत्कालीन भारत में प्राथमिक शिक्षा की दयनीय दशा से अत्यंत व्यवस्थित थे। सी है, गोखले भारत में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा के महान दृष्टा थे या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी, जिसने भी दिया उन सभी का सही है। अगला प्रश्न है, प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य शिक्षा बनाने के लिए गोखले ने किस वर्ष केंद्रीय धारा सभा में अपना प्रसिद्ध विधेयक प्रस्तुत किया? ऑप्शन आपके हैं सन 1911, सन 1914, सन 1910 या 1919। बताइए। प्राथमिक शिक्षा को जो है अनिवार्य बनाने के लिए गोखले ने किस वर्ष केंद्रीय धारा सभा में अपना प्रसिद्ध विधेयक प्रस्तुत किया? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए 1911। अगला प्रश्न है, गोखले के द्वारा प्रस्तुत प्राथमिक अनिवार्य शिक्षा विधेयक की निम्न में से कौन सी विशेषता शामिल है? इसमें विशेषता बतानी है कि कौन सी शामिल है। तो ए है, विधेयक में प्रावधान केवल नगर पालिकाओं अथवा जिला परिषदों के द्वारा इस हेतु घोषित क्षेत्रों में लागू होंगे। दूसरा है, प्रस्तावित आयु सीमा छः से दस वर्ष होगी। सी है, प्रारंभ में यह शिक्षा केवल बालकों के लिए लागू की जाए, परंतु बाद में स्थानीय संस्था इसे लड़कियों के लिए भी लागू कर सकती है। और डी है उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर है उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा को राष्ट्रीय चरित्र का विकास करना चाहिए, यह कथन किसका है? राष्ट्रीय शिक्षा को राष्ट्रीय चरित्र का विकास करना चाहिए, यह कथन किसका है? तो राइट आंसर है श्रीमती एनी बेसेंट, गोपाल कृष्ण गोखले, लाला लाजपत राय या महात्मा गांधी का। बताइए। तो राइट आंसर है श्रीमती एनी बेसेंट का। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जीवन और राष्ट्रीय चरित्र को अधिक शीघ्रता और अधिक निश्चित रूप से निर्बल बनाने के लिए इसे अधिक अधिक निश्चित रूप से निर्बल बनाने के लिए इससे अधिक उत्तम उपाय और कोई नहीं हो सकता कि बालकों की शिक्षा पर विदेशी प्रभाव और विदेशी आदर्शों का प्रभुत्व हो। यह कथन किसका है? ऑप्शन आपके हैं Annie Besant, Lala Lajpat Rai, doctor S N Mukherjee या महात्मा गांधी। बताइए। राइट आंसर है श्रीमती एनी बेसेंट। अगला प्रश्न है, लोक सेवा मंडल नामक संस्था की स्थापना किसने किया था? बताइए। लोकमंडल नामक संस्था की स्थापना किसने किया था? ऑप्शन है लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्रपाल, गोखले, श्रीमती एनी बेसेंट। तो राइट आंसर है गोखले ने किया था। अगला प्रश्न है ऑप्शन सी जिसने भी दिया सभी का सही है। अगला प्रश्न है, गोखले विधेयक विरोध के निम्न में से कौन से कारण प्रस्तुत किए थे? ऑप्शन आपके हैं, यह योजना बहुत यह योजना समय के बहुत पूर्व है, यह योजना समय के बहुत बाद है, सी है प्रांतीय व स्थानीय सरकारें इसके पक्ष में नहीं हैं, या उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर है इसका उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, गोखले बिल की असफलता का प्रभाव सरकार पर क्या पड़ा? ऑप्शन आपके हैं सरकार तथा जनसाधारण दोनों ही अनिवार्य शिक्षा की ओर ध्यान देने लगे। बी है, जॉर्ज पंचम ने दिल्ली दरबार में प्राथमिक शिक्षा के लिए 50 लाख रुपए की धनराशि प्रदान करने की घोषणा की। सी है, गोखले बिल से प्रभावित होकर भारत सरकार ने प्रांतीय सरकारों को प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बनाने के लिए अनिवार्य शिक्षा अधिनियम पारित किए या उपयुक्त सभी। राइट आंसर है उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, गोखले ने भारत में प्राइमरी शिक्षा के विकास के लिए क्या सुझाव दिए थे? प्राइमरी शिक्षा के विकास के लिए क्या सुझाव दिए थे? तो ऑप्शन आपके हैं, प्राइमरी स्कूल में पढ़ने वाले बालकों की संख्या में चौगुनी वृद्धि की जाए। बी है, शिक्षा के लिए गृह विभाग में एक सचिव नियुक्त किया जाए। सी है, प्रतिवर्ष शिक्षा की प्रगति का विवरण प्रकाशित किया जाए या उपयुक्त सभी। बताइए। तो इसके राइट आंसर की बात करूँ तो राइट आंसर है उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, गोखले ने माध्यमिक शिक्षा के संबंध में निम्न में से कौन सी सिफारिश नहीं की थी? तो ऑप्शन आपके हैं, राजकीय स्कूलों की संख्या में वृद्धि न करके उन्हें आदर्श बनाने का प्रयास किया जाए। बी है, हाई स्कूल कक्षाओं के पाठ्यक्रम में इस प्रकार सुधार किया जाए कि जिससे अपने आप में एक इकाई बन जाए। अगला है सी, राजकीय स्कूलों में केवल अप्रशिक्षित अध्यापक रखे जाएं। डी, माध्यमिक विद्यालयों के लिए स्कूल फाइनल परीक्षा का प्रबंधन संस्था द्वारा किया जाए। कौन सी सिफारिश नहीं की थी? तो इसके राइट आंसर की बात करूं तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, राजकीय स्कूलों में केवल अप्रशिक्षित अध्यापक रखे जाएं। अगला प्रश्न है असत्य इसमें से चुनना है क्या सही नहीं है। तो देखिए दोस्तों, क्या होता है ना कि जब प्रश्न हमारा बड़ा होता है तो क्योंकि अगर मैं छोटा साइज फ़ॉन्ट इसको जो टाइपिंग किया हूँ इसके साइज को अगर मैं छोटा कर दूंगा तो आपके समझ में ये चीज़ नहीं आएगा, इसीलिए मैं इसके फ़ॉन्ट को जो है 22 किया हूँ। अगर छोटा करूँगा तो आ तो जाएगा लेकिन सही नहीं लगेगा। तो अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, मार्च 2012 ईस्वी को गोखले विधेयक पर धारा सभा में विचार प्रारंभ हुआ प्रारंभ हुआ।
बी है, गोखले विधेयक का समर्थन भारतीयों में पंडित मदन मोहन मालवीय तथा मोहम्मद अली जिन्ना ने बड़ी सहृदयता से किया। सी है, भारत भारतीय रियासतों के प्रतिनिधि तथा जमींदारों ने विधेयक का विरोध कर राष्ट्रीय शिक्षा प्रसार के कार्य में बाधा डाली। और डी है, सरकारी प्रवक्ता हरकोट बटलर ने गोखले विधेयक की सराहना की तथा समर्थन किया। तो ऑप्शन डी ये रॉन्ग है। तो दोस्तों, हमारे जो प्रश्न थे इसमें जो है ज़्यादा प्रश्न नहीं, ट्वेंटी वन प्लस क्वेश्चन शायद रहे हैं। तो I hope कि आपको ये अच्छा लगेगा। और जो है मैंने जो है हिस्ट्री के जो है क्वेश्चन जो है आज की तारीख के हिस्ट्री के क्वेश्चन डाल दिए हैं, उनको भी देख लीजिए। और लाइब्रेरी साइंस अगर देखना चाहते हैं तो लाइब्रेरी साइंस भी प्ले लिस्ट पे मौजूद है, उसको भी आप जाके देख सकते हैं। तो ख्याल रखिए, शुभ रात्रि, मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।